मेरे पहरे देश्वासियों, कोरोना संकट के इस दौर में मेरी विश्व के अनेएक नेताओं से बाचित हुई है। लेकिन मैं एक सिक्रेट जुरूर आज बताना चाहूंगा। विश्व के अनेएक नेताओं की जब बाचित होती हैं, तो मैंने देखा इन दिनों उनकी बहुत ज़्यादा दिल्चस्पी योग और आयुरुवेद के समन में होती है। कुछ नेताओं ने मुझसे पूछा कि कोरोना के इस काल में ये योग और आयुरुवेद कैसे मदद कर सकते हैं। साथियों, अंतराश्टिय योग दिवस जल्द ही आने वाला है। योग जैसे जैसे लोगों के जीवन से जुड़ रहा है, लोगों में अपने स्वास को लेकर जागरुकता भी लगातार बढ़ रही है। अभी कोरोना संकट के दोरान भी ये देखा जा रहा है कि होलीवूड से हरिदवार तक घर में रहते हुए लोग योग पर भावध गंभीता से ध्यान दे रहे हैं। हर जगह लोगों ने योग और उसके साथ साथ हरिवेद के बारे में और ज़्यादा जानना चाहा है। उसे अपनाना चाहा है। कितने ही लोग जिन्होंने कभी योग नहीं किया वे भी या तो ओनलाइन योग क्लास से जुड़ गए हैं या फिर ओनलाइन वीडियो के माद्यम से भी योग सीख रहे हैं। सही मैं योग, कम्यूनिटी, इम्यूनिटी और यूनिटी सब के लिए अच्छा है। साथियों, कोरोना संकड के इस समय में योग आज इसलिए भी जाद आहम है क्योंकि ये वायरस हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टिम को सबसे अधाईक प्रभावित करता है। योग में तो रेस्पिरेटरी सिस्टिम को मजबूत करने वाले कई तरह के प्राणायम है, जिनका असर हम लंबे समय से देखते आ रहे हैं। ये टाइम टेस्टिड टेक्निक्स हैं, जिसका अपना आलग महत्व है। कपाल भाती और अनुलोम बिलोम प्राणायम से अधिकतर लोग परिचित होगे। लेकिन बस्त्रिका, शितली, ब्रहामरी जैसे कई प्राणायम के प्रकार है, जिसके अनेक लाब भी है। वैसे आपके जीवन में योग को बढ़ाने के लिए आयुश मंत्राले ने भी इस बार एक अनोखा प्रयोग किया है। आयुश मंत्राले ने माई लाइफ, माई योग नाम से अंतराष्टिय वीडियो ब्लॉग उसकी प्रतियोगीता शुरू किया है। भारती नहीं, पूरी दुनिया के लोग इस प्रतियोगीता में हिस्सा ले सकते हैं। इसमें हिस्सा लेने के लिए आपको अपना तीम मिलिट का एक वीडियो बना करके अप्रोड करना होगा। इस वीडियो में आप जो योग या आसन करते हुए, वो करते हुए दिखाना है और योग से आपके जीवन में जो बढ़लाव आया है, उसके बाले में भी बताना है। मेरा आपसे अनुरोध है, आप सभी इस प्रतियोगीता में अवश्य भाग लें और इस नए तरीके से आंतर राष्टिय योग दिवस में आप हिस्सेदार बनिए।